हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बालमुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं gyanxp। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 7 अगस्त 2019 के ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए कुछ इंपॉर्टेंट Questions. तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं किन किन लोगों ने आज Questions भेजे हैं। तो सबसे पहला नाम है अंकित, प्रियांशी, शिवम, प्रवीण कुमार, शिवम जो कि बस्ती से हैं, आदेश, काजल, प्रिंस वर्मा एंड मुकेश। और भी बहुत से लोग हैं जिनके Questions हमें थोड़ा सा लेट मिले, उन सभी के Questions भी हम जल्दी अलग से वीडियो में डिस्कस करेंगे क्योंकि ये सभी इंपॉर्टेंट Questions हैं और आने वाले दिनों में आपको ट्रिपल सी एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ओके, तो आइए देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन है who is the inventor of credit card. Credit card किसने विकसित किया? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी मैंने नोट डाउन कर दिया है, जॉन बेगिंस, जिन्होंने 1946 में क्रेडिट कार्ड को डेवलप किया था। अगला क्वेश्चन है which key is use for hyperlink. तो ऐसी कौन सी शॉर्टकट की है जो हाइपरलिंक इंसर्ट करने के लिए इस्तेमाल की जाती है? काफी कॉमन सा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा कंट्रोल प्लस के। और अगला क्वेश्चन है अरेंज इन असेंडिंग ऑर्डर। तो यहाँ पे लिखा हुआ है जीबी, एमबी, टीबी और केबी, इसको असेंडिंग ऑर्डर में मींस बढ़ते हुए क्रम में हमें अरेंज करना है। तो यहाँ पे सबसे पहला केबी जो कि एमबी से छोटा होता है, इसके बाद एमबी, फिर जीबी और टीबी, इसका सही ऑर्डर होगा। और अगला क्वेश्चन है which is the latest browser. ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इससे कई सारे क्वेश्चन भी बन सकते हैं, जैसे कि ये पूछा जा सकता है गूगल क्रोम किस ईयर में लॉन्च किया गया था। और इसी तरह से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है फायरफॉक्स जो कि एक ब्राउजर है, इसको किस ईयर में लॉन्च किया गया था। और अगला ऑप्शन है यहाँ पे इंटरनेट एक्सप्लोरर किस ईयर में लॉन्च किया गया था। ये अभी हाल ही में क्वेश्चन पूछा गया था, इंटरनेट एक्सप्लोरर किस ईयर में लॉन्च किया गया, तो ये 1995 में लॉन्च किया गया था। विंडो 95 के साथ में इंटरनेट एक्सप्लोरर सबसे पहली बार लॉन्च हुआ है। तो यहाँ पे मैंने सभी का ईयर लिख दिया है ताकि इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए तो इजीली आप इसका आंसर दे पाएंगे। और ये सभी ऑप्शंस आप कहीं पे जरूर नोट डाउन करें, इंपॉर्टेंट है, आने वाले एग्जाम्स में आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा इंटरनेट एक्सप्लोरर, जो कि सबसे पहले लॉन्च किया गया था 1995 में। इसके बाद आया फायरफॉक्स और उसके बाद गूगल क्रोम आया जो कि 2008 में लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है which one is the first computer. तो यहाँ पे ये मेंशन नहीं किया गया है कि मैकेनिकल फर्स्ट कंप्यूटर की बात की गई या फिर इलेक्ट्रॉनिक फर्स्ट कंप्यूटर की बात की गई। तो यहाँ पे मैंने दोनों आंसर्स लिख दिए हैं। सबसे पहला मैकेनिकल कंप्यूटर था डिफरेंस इंजन, जिसको चार्ल्स बेबेज ने डेवलप किया था। और इसके बाद अगर हम इलेक्ट्रिकल कंप्यूटर की बात करें या इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर की बात करें तो एनियाक सबसे पहला कंप्यूटर था। और अगला क्वेश्चन है how many people can add in one WhatsApp group. काफी सिंपल सा क्वेश्चन है, आप सभी को पता होगा कि व्हाट्सएप ग्रुप में अधिकतम 256 लोगों को आप एक साथ ऐड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है which memory take less access time. तो कौन सी ऐसी मेमोरी है जिसका एक्सेस टाइम सबसे कम होता है? Cache memory, RAM and ROM, यहाँ पे से तीन ऑप्शन दिए हैं।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, कैश मेमोरी सबसे फास्टेस्ट मेमोरी होती है, इसका जो एक्सेस टाइम होता है वो सबसे कम होता है और ये सीपीयू और रैम के बीच के मेमोरी होती है जिसको बोलते हैं कैश मेमोरी। और अगला क्वेश्चन है we can use two operating system in a one computer at a time. ये क्वेश्चन थोड़ा सा लॉजिकल है। हम अपने कंप्यूटर में दो ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर सकते हैं जो कि डुअल बूट होता है, हम किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इस क्वेश्चन में बोला गया है at a time mean same time पे हम दो, दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। और इसी तरह के काफी सारे लॉजिकल क्वेश्चंस आजकल ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है if we want to forward a mail which button we choose. तो अगर आप कोई ईमेल फॉरवर्ड करना चाहते हैं तो कौन सा ऑप्शन या कौन सा बटन सेलेक्ट करेंगे। तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। फॉरवर्ड एक ऑप्शन होता है, बटन होता है जिससे हम किसी भी ईमेल को फॉरवर्ड कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है if we want to add some document in mail then we choose which option. तो अगर आप ईमेल के साथ कोई अटैचमेंट या कोई डॉक्यूमेंट भेजना चाहते हैं तो कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। तो ये भी क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अटैचमेंट। और अगला क्वेश्चन है क्रेडिट कार्ड में एपीआर क्या है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये आज पहली बार मुझे देखने को मिला है। और एपीआर का फुल फॉर्म होता है एनुअल परसेंटेज रेट। जो क्रेडिट कार्ड होता है उसमें एक एनुअल परसेंटेज रेट लगता है, उसी को शॉर्ट में बोलते हैं एपीआर। तो यहाँ पे मैंने नोट डाउन कर दिया है, इसका फुल फॉर्म होता है एनुअल परसेंटेज रेट। अगला क्वेश्चन है लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो यहाँ पे शायद कुछ ऑप्शंस रहे होंगे, मल्टीटास्किंग, मल्टी यूजर, इस तरीके के ऑप्शंस रहे होंगे क्योंकि यहाँ पे इन्होंने लिखा है मल्टी यूजर मल्टीटास्किंग, जो कि बिल्कुल सही आंसर है। और अगला क्वेश्चन है कैल का फाइल एक्सटेंशन क्या है। तो ये क्वेश्चन काफी कॉमन है, कई बार इधर बीच ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डॉट ओडीएस फाइल का एक्सटेंशन होता है। अगला क्वेश्चन है एफटीपी में एफ का मीनिंग क्या है। काफी सिंपल सा क्वेश्चन है। एफटीपी फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल एक प्रोटोकॉल होता है जिसको फाइल सेंड या रिसीव करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और यहाँ पे एफ का मतलब होता है फाइल। और अगला क्वेश्चन है आईपीवी सिक्स का साइज क्या है। तो आईपीवी सिक्स का साइज होता है 128 बिट और अगर आईपीवी फोर की बात करें तो इसका साइज होता है 32 बिट। और अगला क्वेश्चन है इंस्टाग्राम के फाउंडर कौन है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। केविन सिस्ट्रॉम इसके फाउंडर हैं और ये फेसबुक कंपनी का एक प्रोडक्ट है। अगला क्वेश्चन है मैक एड्रेस साइज। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं। मैक एड्रेस का साइज होता है 48 बिट और इसमें टोटल 12 डिजिट होती है, 12 डिजिट का एक कोड होता है। और अगला क्वेश्चन पूछा गया है सीपीयू के पास कौन सी मेमोरी होती है। थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन है लेकिन है बहुत सिंपल सा। RAM, secondary memory, hard disk या कैश मेमोरी। तो सीपीयू के सबसे नजदीकी मेमोरी होती है कैश मेमोरी, जो कि रैम और सीपीयू के बीच में होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी कैश मेमोरी।
और अगला क्वेश्चन है, एक फोल्डर को डायरेक्टरी भी कहते हैं, काफी कॉमन क्वेश्चन है, कई बार रिपीट हो चुका है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ट्रू, फोल्डर को हम डायरेक्टरी के नाम से भी जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्लाइड शो व्यू का शॉर्टकट की। अगर आप स्लाइड शो स्टार्ट करना चाहते हैं उससे रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा गया, तो स्लाइड शो स्टार्ट करने की शॉर्टकट की होती है एफ फाइव। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। और कई बार ये पूछा जाता है करंट स्लाइड से स्लाइड शो स्टार्ट करने की शॉर्टकट की क्या है, तो उसका राइट आंसर होता है शिफ्ट एफ फाइव। और अगला क्वेश्चन है, OLX एक सेवा है, तो यहाँ पे ऑप्शंस नहीं दिए गए इसमें एग्जैक्टली इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया था। OLX एक ऑनलाइन सर्विस है जहाँ पे आप अपने सामान को बेच या खरीद सकते हैं। तो ये दो मॉडल पे काम करता है, C to C means customers to customer, और यहाँ पे कुछ बिजनेस कंपनीज भी इन्वॉल्व होती हैं जो कि कस्टमर को डायरेक्ट अपने प्रोडक्ट सेल करने के लिए यहाँ पे अपने आप को रजिस्टर करती हैं। तो ये दो मॉडल्स पे काम करता है, C to C customer to customer and B to C business to customer. अगला क्वेश्चन है, डेबिट कार्ड को एटीएम कार्ड भी कहते हैं, तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हाँ, मींस ट्रू होगा ये, क्योंकि डेबिट कार्ड को ही हम एटीएम कार्ड के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्यूआर कोड का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो यहाँ पे पूरे ऑप्शंस नहीं लिखे हैं। एक पहला ऑप्शन है मार्केटिंग में, एजुकेशन में, इनमें से कोई नहीं, और लास्ट में एक ऑप्शन होना चाहिए था ए तथा बी, जो कि करेक्ट ऑप्शन होगा, क्योंकि क्यूआर कोड का हम हर जगह लगभग इस्तेमाल करने लगे हैं, मार्केटिंग में, एजुकेशन में भी इसका इस्तेमाल होने लगा है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए ए तथा बी। और अगला क्वेश्चन है, MAC is written in hexadecimal. तो ये पहले भी हम एक वीडियो में डिटेल में एक्सप्लेन कर चुके हैं मैक एड्रेस क्या होता है, इसमें कितनी डिजिट होती हैं, कितने बिट का होता है, इसका साइज क्या होता है, ये सारी चीजें हम पहले भी एक्सप्लेन कर चुके हैं। तो मैक एड्रेस जो होता है वो हेक्साडेसिमल में होता है और इसमें टोटल 12 डिजिट होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ट्रू। और अगला क्वेश्चन है, ASCII is how many bits. तो इसका एक कोड होता है जो कि अल्फाबेट्स या नंबर्स या कैरेक्टर्स या स्पेशल सिंबल को कंप्यूटर में रिप्रेजेंट करने के लिए इस कोडिंग टेक्निक का इस्तेमाल किया जाता है और ये 8 बिट का कोड होता है और इसे maximum 256 different type of characters को रिप्रेजेंट करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। और अगला क्वेश्चन है, नाबार्ड किसकी सिफारिश पर स्थापित हुआ? ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आज मुझे पहली बार देखने को मिला है। तो बी शिवरमन कमेटी ने इसको इसकी सिफारिश की थी, जो कि 12 जुलाई 1982 में इसको लागू किया गया था। और नाबार्ड का फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आप इसे भी कहीं पे नोट डाउन कर लें। इसका फुल फॉर्म होता है National Bank of Agriculture and Rural Development. इसका फुल फॉर्म होता है, आने वाले दिनों में इसका 100% फुल फॉर्म जरूर पूछा जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, to show company logo on each slide which slide should be edited. अगर आप किसी कंपनी का स्लाइड में लोगो लगाना चाह रहे हैं तो ये लोगो लगाने के लिए आप कौन सी स्लाइड को एडिट करेंगे? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एक होती है मास्टर स्लाइड। मास्टर स्लाइड में अगर हम कोई भी इमेज या कोई भी टेक्स्ट या कुछ भी चेंजेस करते हैं तो बाकी अदर स्लाइड्स में वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाता है। तो अगर आपको किसी कंपनी का लोगो अपनी पूरी पीपीटी या प्रेजेंटेशन में लगाना है तो हम सिंपली यूज करेंगे मास्टर स्लाइड और वहां पे एक कंपनी का लोगो सेट कर देंगे जो कि ऑटोमेटिक बाकी सभी स्लाइड पे सेट हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा मास्टर स्लाइड। तो आज का लास्ट क्वेश्चन है, उम्मीद करते हैं इससे काफी कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन ऑन करें ताकि जब भी हमारा कोई वीडियो अपलोड होता है इसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। ऐसे ही बहुत से क्वेश्चंस हमें लोगों ने भेजे हैं, उन सभी के क्वेश्चंस भी हम अलग से एक वीडियो में डिस्कस करेंगे क्योंकि ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो आज जिन लोगों ने मुझे क्वेश्चंस भेजे उन सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करते हैं इसी तरह आप लोग भी हमें क्वेश्चंस भेजेंगे ताकि आने वाले दिनों में जिन लोगों का ट्रिपल सी का एग्जाम है उन सभी को मैं हेल्प कर पाऊं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.